To subscribe and press the bell icon to never miss a video from testbook.com.
Hello everyone, नमस्कार। स्वागत है आप सबका टेस्टबुक डॉट कॉम के प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम आरज़ू कक्कड़ है और इस सेशन में हमें काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक अभी रिसेंटली जो हुआ है कुछ दिन पहले उस पर डिस्कस करने जा रहे हैं। एक सबमिट, सबमिट कौन सी? QUAD Summit. आप देख सकते हैं QUAD Summit जो है इसमें कौन-कौन है, इसके अंदर, अ, जापान, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और यूएस। ये एक वर्चुअल समिट रही है। अब इस वर्चुअल समिट में इसके क्या की टेक अवेज रहे हैं, ये चार कंट्रीज किस पे डिस्कशन करना चाहती हैं, इस ग्रुप का आगे क्या रोल रहने वाला है, काफ़ी कुछ इसके अंदर डिस्कस करेंगे। और ये आपके जीएस पेपर 2 Mains में इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है और साथ ही साथ Prelims में इंटरनेशनल रिलेशंस पे काफ़ी सवाल पूछे जाते हैं तो उसके लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस टॉपिक को हम Prelims और Mains दोनों के हिसाब से कवर करने की कोशिश करेंगे ताकि कल को इससे कोई भी सवाल आए और Prelims और Mains एक इंटीग्रेटेड अप्रोच रहती है, कोई अलग-अलग तैयारी नहीं है, तो उसी के चलते इस टॉपिक को कवर करते हैं। देखिए अभी रिसेंटली जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने जो फर्स्ट समिट है, जो क्वाड की समिट हुई है, जो एक वर्चुअल प्लेटफॉर्म से हुई है, तो उसको बेसिकली वहां पर एड्रेस किया। ये देख सकते हैं आप तस्वीरें, ये वर्चुअल समिट जो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, इधर जापान के, इधर ऑस्ट्रेलिया के हैं और यहाँ पर यूएस के हैं। ठीक है, तो ये एक वर्चुअल प्लेटफॉर्म से समिट हुई। अब इस समिट के बाद ये जो समिट हुई बेसिकली एक जॉइंट स्टेटमेंट आई, स्पिरिट ऑफ क्वाड, मतलब क्वाड की स्पिरिट, ये आने वाले टाइम में कैसे इमर्ज करेगा ये ग्रुप, इसका अपना एक हेडक्वार्टर कहीं होगा या नहीं होगा फॉर्मल तरीके से। अभी कोई मिलिट्री अलायंसेज या डिफेंस रिलेटेड कोई ऐसी बातचीत ऐसे नहीं होती है, कोई एग्रीमेंट नहीं होते हैं, लेकिन ये धीरे धीरे जैसे इमर्ज कर रहा है, इसका क्या रोल है इंडो पैसिफिक के अंदर, ये क्या चाहता है, इसकी इस साल की जो समिट हुई है अभी ये जो वर्चुअल, इसमें क्या की की टेक अवेज रहे हैं, किस पे इन्होंने ज़्यादा स्ट्रेस देने की कोशिश करी है, क्या इंपॉर्टेंट यहाँ से डिस्कशंस जो हैं वो आई हैं, तो इन सब पे चर्चा करते हैं, डिस्कस करते हैं, अच्छे से टॉपिक को एनालाइज करते हैं। इससे पहले मैं आपको बता देती हूँ, देखिए सेल ऑफ द मंथ यहाँ पर टेक्स्ट बुक आपके लिए लेकर आया है सिर्फ और सिर्फ टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में एक टेक्स्ट बुक पास। ये पास के अंदर आपको 170 प्लस कोर्सेज, साथ ही साथ 14,000 प्लस मॉक टेस्ट देने को मिलेंगे। काफ़ी अच्छा ऑफर है, आप, अ, लिंक देख सकते हैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और वहां जाकर आप इस पास को अवेल कर सकते हो। अब बात करूं अगर मैं इस QUAD Summit की, तो सबसे पहले तो मुझे यही पता होना चाहिए ना क्वाड क्या है। क्वाड बेसिकली एक ग्रुपिंग है जिसके अंदर कौन-कौन है कंट्रीज, इंडिया, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, जापान। ये चार कंट्रीज आपको ध्यान रखनी है। Prelims में यहाँ से स्टेटमेंट जो है, क्वेश्चन जो है बन सकता है कि क्वाड किस किस के अंदर कौन कौन सी कंट्रीज का है।
बेसिकली ये कंट्रीज़ का एम क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये चार कंट्रीज़ का पर्पस ये है कि ये जो इंडो पैसिफिक जगह है, ये रीजन जिसको आजकल चाइना जो है काफ़ी क्लेम करता है, यहाँ पर सुपर पावर का बनने की कोशिश, ये एरिया जो है साउथ चाइना सी के आसपास क्लेम करने की कोशिश, यहाँ पर अपना दबदबा बनाने की कोशिश जो कर रहा है, तो उसी के चलते ये चार ग्रुप्स जो हैं ये बेसिकली यही बात कर रहे हैं कि इस रीजन को डेमोक्रेटिक नेशंस जो हैं यहाँ पर उनके इंटरेस्ट को सेफ गार्ड करने की बात कर रहा है और जो भी ग्लोबल चैलेंजेस हैं, चाहे वो सिक्योरिटी रिलेटेड हो, मैरीटाइम रिलेटेड हो या फिर आने वाले टाइम में कोई भी ऐसे चैलेंजेस हो, तो सारे ग्लोबल चैलेंजेस को एड्रेस करने की ये बात करता है। 2007 के अंदर इसको एस्टेब्लिश किया गया ग्रुप को। इस साल अभी जो रिसेंटली दो दिन पहले ये जो मीटिंग हुई, ये जो सबमिट हुई, उसमें उन्होंने क्या प्लेज किया? उन्होंने प्लेज किया स्पिरिट ऑफ क्वाड, क्वाड की स्पिरिट जो मैं आपको यहाँ पर बता रही थी ना, जॉइंट स्टेटमेंट आई है स्पिरिट ऑफ क्वाड। ये स्पिरिट ऑफ क्वाड क्या कहती है? ये यही कहती है कि क्वाड की क्या स्पिरिट है, यहाँ पर प्रमोट करना free open rule based order rooted in the international law to advance security, security advance करना, प्रॉस्पेरिटी की बात करना, थ्रेट्स अगर कुछ भी इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर या इसके पास देखने को मिलते हैं तो उसको काउंटर करना, तो ये सब चीज़ें जो है इनकी बात करी जाती है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो इधर इंडिया है, ये जापान है और यहाँ पर यूएसए है और ये ऑस्ट्रेलिया है। तो इन सब की एक एक ग्रुपिंग है चार देशों की, काफ़ी स्ट्रॉन्ग ग्रुपिंग है क्योंकि इसके अंदर ऑब्वियसली अगर मैं आपको डिफेंस रिलेटेड बताऊं तो यहाँ पर यूएसए काफ़ी स्ट्रॉन्ग जो है, जापान भी है, इंडिया भी है, ऑस्ट्रेलिया भी है, तो इन चारों की एक ग्रुपिंग है। ये आने वाले टाइम में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल जो है फॉर्मल प्ले कर सकती है अगर एक कोई फॉर्मल ग्रुप बन जाता है तो। डिपेंड करता है कि अब इंडिया जो है चाहे वो ब्रिक्स समिट हो चाहे एससीओ हो, तो यहाँ पर कैसा रोल प्ले करेगा। ये चाइना का भी अपने तरफ से काफ़ी स्टेटमेंट्स आई हैं, जब भी ये समिट होती है तो चाइना का यही व्यू है कि ये जो चार ये जो चार जो देश हैं जो इस इस रीजन पे ध्यान देना चाहते हैं, और चाइना ऑब्वियसली यही चाहता है कि ये जो रीजन है जो उनको वो क्लेम करता है धीरे धीरे कि उसका रीजन है, तो इस पे इन दोनों का एक टसल जो है वो रहता है। तो अब यहाँ पर रिसेंटली जो ये समिट हुई, यहाँ पर इन्होंने क्या की टके काफ़ी इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट्स भी हुई हैं। देखो यहाँ पर तीन बेसिकली वर्किंग ग्रुप्स की बात करी जा रही है, वैक्सीन पार्टनरशिप, क्लाइमेट चेंज और एमर्जिंग टेक्नोलॉजीज, इन पे बात करनी है। इस बार की जो सबमिट हुई है इनका ध्यान सिर्फ और सिर्फ इन पे रहा है। वैक्सीन पार्टनरशिप के अंदर मैं आपको काफ़ी अच्छे से आगे बताऊंगी कि क्या चाहते हैं। क्लाइमेट चेंज की अगर मैं बात करूं तो ऑब्वियसली अब जो बाइडन जो हैं उन्होंने वापस से पेरिस एग्रीमेंट जो है उसको अपनाया है, तो यहाँ पर वो पेरिस एग्रीमेंट के चलते जो भी क्लाइमेट चेंज है तो उसका भी एक वर्किंग ग्रुप बना कि इस एग्रीमेंट को वापस से ध्यान देने की बात करी जा रही है। साथ ही साथ बात करी जा रही है इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ की, जो भी नई टेक्नोलॉजीज इमर्ज हो रही हैं तो उन पे एक ऐसा ग्रुप बनाया कि अब ये जो है इन पे भी ध्यान देंगे, चाहे वो टेलीकॉम हो, टेलीकॉम सेक्टर के अंदर बेसिकली बात करी जा रही है फाइव जी की।
फाइव जी पे ध्यान देना, बायोटेक्नोलॉजी के अंदर ध्यान देना, या भी जो भी न्यू टेक्नोलॉजीज आ रही हैं तो उन पे ये चार देश जो हैं मिलकर काम करेंगे और उसको एक्सपैंड करने की बात करेंगे। न्यू इनोवेशंस, न्यू स्टैंडर्ड्स, इन सब की बात करी जा रही है। क्लाइमेट चेंज में जैसे ही मैंने आपको बता दिया कि पेरिस एग्रीमेंट को अब और ध्यान देने की बात करी जाएगी, इसके लिए एक वर्किंग ग्रुप, और जो थर्ड वर्किंग ग्रुप है वो है vaccine partnership, Quad vaccine partnership. ये क्वाड वैक्सीन पार्टनरशिप क्या कहती है कि जो भी इस पैंडेमिक के चलते जितनी ये पैंडेमिक आया तो इस रीजन के अंदर जितनी भी कंट्रीज एसोसिएटेड हैं तो उन सबको इक्विटेबल एक्सेस मिल सके, ये इंश्योर करना। किसका इक्विटेबल एक्सेस? वैक्सीन्स का। तो उसी के चलते यहाँ पर सारे जो देश हैं, ये चार देश जो हैं अपनी तरफ से फाइनेंस जो है वो करेंगे। ऑस्ट्रेलिया जो है, ऑस्ट्रेलिया के आसपास जो भी आइलैंड कंट्रीज रहती हैं जो छोटी हैं, डेवलपिंग हैं, उनको वैक्सीन जो है प्रोवाइड करने की जो बात करी जाएगी ऑस्ट्रेलिया की तरफ से। इंडिया ऑब्वियसली काम कर रहा है तो इंडिया को फाइनेंस जो है और करने की बात करी जा रही है यूएसए के द्वारा और जापान के द्वारा। तो जो भी फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं, जो मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ हैं, जो लॉजिस्टिकल स्ट्रेंथ्स हैं, उन सब पे बात करी जा रही है कि यहाँ पर फाइनेंस जो है उसको जो रिसोर्सेज हैं उनको फाइनेंस करेंगे ताकि हर एक देश को जो इसमें एसोसिएटेड है इंडो पैसिफिक के अंदर उनको वैक्सीन जो है वो प्रोवाइड करवाई जाए। इसी के चलते मैं अगर आपको बताऊं तो दो प्राइवेट कंपनीज, जैसे यहाँ पर मैं बात करूं बायोलॉजिकल ई लिमिटेड, ये हैदराबाद बेस्ड है, और यहाँ पर अगर मैं बात करूं जॉनसन एंड जॉनसन वैक्सीन, ये है यूएस की। तो ये दोनों मिलकर इन्होंने यही बोला है कि यहाँ पर यूएसए जो है डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन के तहत फाइनेंस करेगा किनको, जो ये वैक्सीन बन रही हैं इन दो बेसिकली इंडिया में जो बायोलॉजिकल ई लिमिटेड जो है ये कंपनी जो है इसको फाइनेंस करने की बात करी जाएगी ताकि उसकी कैपेसिटी इंक्रीज करी जा सके, वो प्रोड्यूस करे at least one billion doses COVID nineteen vaccine की by the end of this year 2022, जिसके चलते फिर ये जो वैक्सीन हैं इंडो पैसिफिक रीजन में सबको जो जितनी भी कंट्रीज हैं उनको दी जा सके। तो ये कुछ बातें थी। ये इस साल जो है यहाँ पर ये जो आप बता सकते हो कि कल को जैसे चाइना का क्या व्यू रहता है, यहाँ पर ये जो तीन चार जो चार कंट्रीज हैं, यूपीएससी आपसे Prelims में चार कंट्रीज पे सवाल पूछ सकती है और यहाँ पर प्रीलिम Mains के अंदर आप ये सारी इन्फॉर्मेशन जो ये चार मिलकर कंट्रीज कर रही हैं, आने वाले टाइम में एक ग्रुपिंग और स्ट्रॉन्ग हो सकती है। और इस बार जो है इन्होंने किस पे ध्यान दिया, तीन चीज़ों पे यहाँ पर से यूपीएससी सवाल पूछ सकती है जो मैंने आपको बता दिया, कोविड नाइन्टीन के बारे में, क्लाइमेट चेंज में पेरिस एग्रीमेंट के बारे में, और इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज में बायोटेक के बारे में, और साथ साथ टेलीकॉम के बारे में जहाँ पर फाइव जी की भी बात करी जा रही है। तो इस बार का क्वाड का फोकस इस पे रहा है। स्पिरिट ऑफ क्वाड इनकी जो मैं बता सकती हूँ, जब ये समिट हुई उसके बाद इन्होंने एक जो स्टेटमेंट दी कि क्वाड की क्या स्पिरिट है। चाइना का क्वाड को लेकर व्यू यही रहता है कि आने वाले टाइम में कोई एक नाटो जो है वो नहीं बन सकती है। चाइना का यही कहना है कि it would not take on the military dimension against any country. तो यहाँ पर ये अपनी ही बात कर रहे हैं कि ये जो सबमिट है, ये जो क्वाड जो ग्रुप है, ये उनका यही कहना है कि ये कोई एक ऐसा मिलिट्री डायमेंशन किसी भी कंट्री पे नहीं ले सकता और किसी पे कंट्री पे लेने का मतलब उनकी खुद की बात वो जैसे वो कर रहे हैं। तो यहाँ पर आने वाले टाइम में क्या कोई डिफेंस स्ट्रैटेजीज जो हैं वो अपनाई जाएंगी या नहीं अपनाई जाएंगी। हर एक देश की जो यहाँ पर जो आर्मी है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है यूएस की, मैं अगर आपको बताऊँ तो, तो इन सब के चलते अब यहाँ पर चाइना का यही व्यू रहता है। तो ये क्वाड का फोकस, चाइना का व्यू इस क्वाड को लेकर, और साथ ही साथ इन्होंने इस बार के समिट में क्या मेजर रोल्स, क्या डिस्कशंस, कैसे वर्किंग ग्रुप्स, क्वाड क्या है, क्वाड कब एस्टेब्लिश हुआ, मैंने आपको मैप में भी चारों देशों की जो लोकेशन है वो दिखा दी है। इसी के साथ साथ अगर मैं आपको बताऊं तो करंट अफेयर यूपीएससी के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। यूपीएससी जो कमिंग 2021 वाला है, अगर आप ये एग्जाम देना चाहते हैं तो साल भर के करंट अफेयर्स की लाइव कोचिंग आपको दे दी जाएगी। आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हैं जहां आपको 190 plus live classes, test, PDF notes avail करवा दिए जाएंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस कोर्स को एनरोल करने के लिए तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसी के साथ साथ एनसीईआरटी जो है वो मस्ट रहती है for the UPSC IAS foundation. आप जब सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो एनसीईआरटी स्टैंडर्ड बुक्स हैं जिनको हम स्किप नहीं कर सकते, तो इन्हीं की लाइव कोचिंग यहाँ पर सब कवर करवाया जाएगा आपको लाइव क्लासेस के जरिए। टेस्ट भी दिए जाएंगे और साथ ही साथ क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे ताकि आप प्रैक्टिस कर सकें, और पीडीएफ नोट्स भी होंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस कोर्स में एनरोल करने के लिए तो इसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोनों कोर्सेज को अगर आप एनरोल करना चाहते हैं तो लिंक आपके पास है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसी के चलते आप मेरा कोड यूज़ कर सकते हैं, that is Aarzoo double A R Z double O. इस कोड को यूज़ करने से आपको 20% ऑफ जो है वो मिल जाएगा। इस सेशन को मैं यहीं समाप्त करती हूँ। मैं आशा करती हूँ आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। आपके Prelims और Mains दोनों के लिए इंपॉर्टेंट रहती है। Prelims में इससे कैसे सवाल आते हैं वो मैंने आपको बता दिए। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर पेपर की एनालिसिस भी चल रही है जो हम शाम को 4 बजे मंडे टू फ्राइडे डेली करते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं आप उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपने आंसर्स दे सकते हैं। जो बच्चे ऑलरेडी उसमें पार्टिसिपेट करते हैं उन्हें पता है कि ये चीज़ों को कैसे अप्रोच करना है, यहाँ से कैसे सवाल निकल कर आ सकता है, तो ये इंपॉर्टेंट रहता है जब भी हम किसी टॉपिक को कवर करते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसको लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। Till then I wish you all a very best of luck. खुश रहो, स्वस्थ रहो, रिवीजन करते रहो और कंसिस्टेंसी मेंटेन रखो। Thank you everyone.